जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं नव वर्ष 2021 के पहले माह यानी जनवरी माह 2021 के मेष राशिफल के बारे में। मेष राशि वाले लोगों के लिए इस वर्ष की शुरुआत किस तरह से होने वाली है और नए वर्ष को लेकर जो आपने प्लानिंग की है वो कहाँ तक सक्सेस आपकी होने वाली है। ये पहला महीना मेष राशि वाले लोगों के लिए किस तरह के परिवर्तन उनके जीवन में लेकर आएगा, क्या खास इस महीने में आप कर पाएंगे, किन चीज़ों से आप सावधानी रख पाएंगे और किस तरह से एक नई शुरुआत भी कर पाएंगे, जानेंगे आपके जीवन से जुड़े हर क्षेत्र के बारे में, आपकी शिक्षा, स्वास्थ्य, करियर, नौकरी, दुकान, पारिवारिक जीवन, प्रेम जीवन, हर चीज़ के बारे में जानेंगे। तो आगे बढ़ने से पहले आपसे छोटा सा निवेदन है, अगर चैनल पर आप पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और जुड़ जाएं हमारे चैनल के साथ। तो दोस्तों, जनवरी माह 2021 की हम बात कर रहे हैं और जनवरी महीने में अगर हम ग्रहों की स्थिति की बात करें तो इस महीने में सिर्फ तीन ग्रह अपनी राशि बदलेंगे, सूर्य, शुक्र और बुध। इन तीन ग्रहों का राशि परिवर्तन होगा, बाकी सभी ग्रह अपनी जगह पर बैठेंगे। और इन ग्रहों की स्थिति देखें तो देखिए, सूर्य का जो राशि परिवर्तन होगा, सूर्य 14 जनवरी को धनु राशि से निकलकर मकर राशि में प्रवेश करेंगे और 12 फरवरी तक वहीं विराजमान रहेंगे। यानी ये मकर संक्रांति जो कि जनवरी के महीने में आती है वो 14 जनवरी को होगी। शुक्र 4 जनवरी को धनु राशि में प्रवेश करेंगे और 28 जनवरी को दोबारा इनका राशि परिवर्तन होगा, धनु से निकलकर मकर राशि में प्रवेश करेंगे। बुध ग्रह की बात करें तो बुध ग्रह 5 जनवरी को यानी पहले सप्ताह में ही धनु राशि से निकलकर मकर राशि में प्रवेश करेंगे। उसके बाद 25 जनवरी को फिर से राशि परिवर्तन होगा बुध का और मकर राशि से निकलकर कुंभ राशि में आ जाएंगे। यानी तीन ग्रह राशि परिवर्तित करेंगे, लेकिन शुक्र का भी दो बार इस महीने में राशि परिवर्तन होगा और बुध का भी दो बार राशि परिवर्तन होगा। चंद्रमा जो कि हर सवा दो दिन में अपनी राशि बदलते हैं, एक राशि परिवर्तन उनका होगा। बाकी सभी ग्रह अपनी जगह पर बैठे हुए हैं। गुरु और शनि ये मकर राशि में विराजमान हैं और यहाँ मकर राशि में 5 जनवरी से बुध भी आ जाएंगे, 28 जनवरी से मकर राशि में शुक्र भी आ जाएंगे और 14 जनवरी से मकर राशि में सूर्य भी आ जाएंगे। यानी ये जो स्थिति बनेगी ये पांच पांच ग्रहों की एक साथ मिलन पांच ग्रहों का होने वाला है। ऐसी स्थिति में इस महीने में इन सभी ग्रहों का जो प्रभाव है वो किस तरह से आपके जीवन पर होगा, चलिए विस्तार से जान लेते हैं। लेकिन आगे बढ़ने से पहले चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें और हमारी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक भी करें और शेयर भी करें।
जनवरी का महीना हमारे लिए बहुत महत्वपूर्ण महीनों में से एक होता है, क्योंकि ये एक नई शुरुआत की तरफ हमें लेकर जाता है। कुछ लोग नई शुरुआत करने के बारे में सोचते हैं। अब जब इतने सारे ग्रहों का एक साथ मिलन होगा इस महीने में, कुछ मध्य में होगा, कुछ शुरुआती सप्ताह में ही होगा, यानी एंड माह तक पांच ग्रह एक ही राशि में बैठे होंगे। मकर संक्रांति जैसा पर्व भी इस महीने में होगा, लोहड़ी जैसा पर्व भी इस महीने में होगा। तो ऐसे में जो नक्षत्र हैं वो किस तरह से आपके ऊपर प्रभाव डालेंगे। मेष राशि के लोगों के लिए इस महीने में 4 जनवरी से शुक्र आपके 10वें भाव में होंगे और बुध 5 जनवरी से आपके 11वें भाव में होंगे, जो कि शनि और गुरु के साथ बैठेंगे। उसके बाद 14 जनवरी से सूर्य भी आपके 11वें भाव में आ जाएंगे, यानी कि लाभ भाव में इन ग्रहों का इकट्ठा होना आपके लिए कहीं ना कहीं बहुत से मामलों में अच्छा रहने वाला है। ये पहला महीना आपके लिए नौकरी करने वाले लोगों के लिए कुछ ज़रूरी यात्राओं को कराएगा और ये यात्राएं आपके लिए लाभदायक रहेंगी। व्यापार के सिलसिले में शुरुआती दौर में आपको थोड़ी सावधानियां रखनी पड़ेंगी। कुछ व्यापारिक समझौते आपके होंगे और अगर कुछ परेशानियां आ रही थी, अड़चने आ रही थी और आप काफ़ी विरोधी आपके हो गए थे, तो उन विरोधियों पर आप, आप हावी हो पाएंगे। आप खुद को पहले से अधिक ऊर्जावान महसूस करेंगे, अत्यधिक ऊर्जावान भी होंगे। बस अपनी ऊर्जा का सही ढंग से आप किस तरह से इस्तेमाल कर पाते हैं ये आपके ऊपर होगा। आप नैतिक पहलू आपके काफ़ी मजबूत होंगे। इस महीने में कामकाज बहुत ज़्यादा आपके ऊपर रहने वाला है। इस महीने को व्यस्त महीना भी कहा जा सकता है। करियर में आप करियर के साथ साथ निजी जीवन में भी आपके लिए आराम की स्थितियां नहीं बन रही हैं, यानी व्यस्त काफ़ी रहने वाले हैं। इसलिए अपने स्वास्थ्य को लेकर आपको थोड़ा चिंतित रहना पड़ सकता है, स्वास्थ्य का ध्यान आपको रखना पड़ सकता है। जो कठिनाइयां आएंगी उनको दूर कर पाएंगे और कुछ अनमोल अनुभव प्राप्त होंगे। तो कुछ अनुभव प्राप्त होते हैं तो उन अनुभवों को साझा करने से बिल्कुल ना घबराएं, उन अनुभवों को साझा ज़रूर करें। इस महीने में परिवार में मंगल आय मंगल कार्यों का आयोजन भी होगा और बुद्धि में नवीनता का उदय होगा, क्योंकि बुध ग्रह आपकी राशि आपके ग्यारहवें भाव में बैठेंगे, जहां शनि है और जहां गुरु है। दोनों ही कर्मफलदाता हैं, लेकिन गुरु आर्थिक स्थिति के कारक ग्रह भी हैं। ऐसे में जब बुध वहां जाएंगे तो आपकी बुद्धि में नवीनता लेकर आएंगे। आप अपने काम को करने के तरीके ढूंढेंगे कि किस किस तरीके से आप अपने काम को बढ़ा सकते हैं। जो कठोर परिश्रम इस महीने में आप करेंगे उसमें आपको सफलता देखने को मिलेगी। लाभदायक अवसरों की प्राप्ति होगी। जो जातक नौकरी करते हैं और उनके मन में अगर नए वर्ष को लेकर कुछ सपने हैं कि क्या आप करना चाहते हैं, किन सपनों को आप इस नए वर्ष में साकार करना चाहते हैं, तो नौकरी करने वाले लोगों के लिए पदाधिकार का लाभ हो सकता है। बच्चों के स्वास्थ्य का ज़रूर ध्यान रखें। बच्चों को स्वास्थ्य संबंधी कुछ परेशानियां हो सकती हैं। इस महीने में रिश्तेदारों का आवागमन होगा।
रिश्तेदार आपके घर आएंगे, जिससे घर का माहौल बदलेगा, वातावरण भी सकारात्मक रहेगा, हंसी खुशी के साथ परिवार वालों का समय बीतेगा। भूमि भवन के लिए बड़ा अच्छा संयोग बन रहा है और यात्रा के योग भी बन रहे हैं। इस महीने में आप कोई लंबी दूरी की यात्रा भी कर सकते हैं और भूमि खरीदने का जबरदस्त योग इस महीने में आपके लिए बना हुआ है। दसवें भाव में शुक्र की स्थिति आपके लिए बेहद अच्छी है, क्योंकि ये भी कर्म भाव है और सुख का स्वामी यहाँ बैठा हुआ है। दाम्पत्य जीवन और प्रेम संबंध के स्वामी यहाँ बैठे हुए हैं, तो ये समय आपके लिए अच्छा रहेगा। हालांकि बीच में आप कुछ क्रोधी स्वभाव आपका हो सकता है, तो ऐसी स्थिति में आपको अपने क्रोध पर नियंत्रण जरूर रखना होगा। बाकी करियर के लिहाज से ये महीना आपके लिए अच्छा है। जनवरी माह की शुरुआत जिस तरीके से आप करना चाहते थे वो आपके लिए सफल हो सकता है। यानी कुछ खास अगर आप जनवरी महीने में करना चाहते थे और आपने मेहनत की है तो उस मेहनत का फल आपको इस महीने में ज़रूर देखने को मिलेगा। अब में काम करने की स्पीड आपकी बहुत अच्छी होगी और काम करने की स्पीड अच्छी होगी तो आप अपने सभी कामों को समय से पूरा कर पाएंगे। कुछ नए कार्य यदि आप करना चाहते हैं तो इस वर्ष की शुरुआत से ही सूर्य का प्रभाव बहुत अच्छा आपके लिए रहने वाला है। सूर्य 14 जनवरी से शनि, गुरु और बुध के साथ बैठेंगे, चार ग्रह एक साथ होंगे, चतुर्ग्रही योग बनेगा, नीच भंग राजयोग बनेगा। और इसके अलावा शुक्र और बुध का इस माह के अंत में लक्ष्मी नारायण योग भी बनेगा। तो इस महीने में योग बेहद अच्छे हैं, गतिशीलता आपके काम में बनाकर रखेंगे। अपनी ऊर्जा को बस सही दिशा में लगाएं और थोड़ा सा अपने क्रोध पर आपको संयम रखना होगा। ये जो ग्रह हैं, ये पांच ग्रह एक ही घर में बैठकर आपके कार्यों को सर्वश्रेष्ठ करने का प्रयास करेंगे इस महीने में। इसीलिए प्रयास ज़्यादा करने हैं, अपने प्रयासों को कम नहीं करना है, अपने काम पर ज़्यादा से ज़्यादा ध्यान देना है। हर चीज़, हर जिम्मेदारी को आप निभाने में कामयाब होंगे और अपने सभी कार्यों को समय से पूरा कर पाएंगे। काफ़ी महत्वाकांक्षी भी होंगे। विद्यार्थियों के लिए ये महीना बेहद अच्छी शुरुआत लेकर आया है। इस वर्ष की शुरुआत आप अच्छी मेहनत के साथ करें, अपने आप को सफल बनाने का प्रयास करें। अपने करियर को, जो बच्चे अभी अपने करियर का चुनाव करने वाले हैं उनके लिए भी ये महीना बेहद खास होने वाला है। तो इस नए वर्ष की शुरुआत आप खुद पर भरोसा रखकर अपने काम को पूरा करके आप ये कर सकते हैं। तो दोस्तों, और अधिक ऐसी जानकारियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें और हमारे इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें।